सौरब पटिल और शिवाशीश ने कुछ टाइम पहले बिग बॉस के घर में एंटरी मारी लाइम लाइट में भी आए हैं लिकिन खासा चर्चाओं में तब आ गए जब हाल ही मैं सौरब पटिल पर आरूप लगा कि उन्होंने जूट बोला है फ्रॉड किया है वो एक किसान नहीं बलकि एक स्ट्रगलिंग अक्टर है असिस्टेंट डिरेक्टर है पर इस पूरे मामले पर अब सौरब के भाई ने किया है नया खुलासा क्या कहते हैं सौरब के भाई नमस्कार में हूँ अवशीक स्वागत है आप सभी का फिल्म बीट चानल पर बात चुल रही है सौरब पटिल के बारे में बिग बॉस बारा के कंटेस्टेंट जोडी में आए हैं शिवाशीश के साथ हाल ही में खुलासा हुआ कि सौरब का असली नाम सौरब नहीं बल्कि साहिल रमिश पटिल है वहीं पर ये किसान नहीं बल्कि एक एक एक्टर है असिस्टन डिरेक्टर भी है कास्टिंग फिल्में भी काम करते हैं लेकिन अब इस पूरे मामले पर काफी बावाल मचा रहा लेकिन इसी मामले पर जब बात की गई सौरव पटेल के भाई सुरेन पटेल से जो की जब अलपूर के उस गाउं में है जहां से सौरव बिलॉंग करते हैं तो उन्होंने कहा कि उन्हें सौरव के दूसरे नाम के बारे में पता ही नहीं था, वो बिल्कुल जानते ही निस बार में उन्होंने बातचीत में कहा कि उनका असले नाम सौरव पटेल ही है, रामिश्वर पटेल उनके पिता का नाम है, हम नहीं जानते कि आखिर सौरव को साहिल क्यों कहा जा रहा है या मुंबई में उन्हें साहिल नाम से जाना जाता है, उन्होंने इस बात की आपको साहिल नाम से इंट्रोड्यूस करवाया हो तो कोई बात होगी, एदरवाइस सौरव का नाम सौरव ही है, वो जूट पोलकर नहीं आये हैं। वहीं पर सौरव और शिवाशीश के बारे में जब उनसे पूछा गया, उनकी दोस्ती के बारे में पूछा गया, तो उन्होंने कहा कि वो दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं। तो गुल मिलाके इस तरीके से बात सामने आई है, सौरब के भाई का खुलासा है कि सौरब का नाम सौरब ही है न कि साहिल रमेश पटे, फिलाल इस वीडियो में तना ही